सबी धर्मों में बताया कि विज्ञान है हमने धर्म माल लिए समझे नहीं कि धर्म क्या है धर्म गरंत पड़े नहीं है वह एक गुरुप में तुम में से किसी ने बेजा था नहीं पॉलिटिकल गुरुप में आप अदालत में गीता पर रखकर हाथ तो रखकर कसम खाई जात तो सबसे पहले आप से कहिंए भाई गीता पर कुरान पर हाथ रखकर कसम खाओ समीधान पर रखकर कसम नहीं खाई जा रही है लेकि उस गीता को पढ़ाया नहीं जा रहा है तो अगर हम धर्म गरंतों पर भी देख लें तो वहां भी कई कई सोलूशन मिलते हैं लेकिन देखो कि आपका कौन सा ऐसा खर्चा जो जादा मुनाफ़ा नहीं दे रहा है मुनाफ़ा इंटम्स ऑफ पैसा भी होता है मुनाफ़ा इंटम्स स्टेटस भी होता है आपकी जरुवत भी होती है अगर को ऐसी चीज है जो आपके पास है और जिसकी आपको जादा जरुद न परनामंद कर दी कि मैंने एक एक्जामपल दिया था शायद आपको मेरे अपना एक्जामपल है मेरे घर में हिंदी और इंग्लिश दोनों के अकबार आया करते थे यह उन दुनों की बात है जब 50 परेसे एक रुपे का आपार आता होगा शायद मैं अपने दफ्तर में जाकर यंद्धी का पर नहीं होते हैं वो हिंदी का पर मुझे नजीता मैं नोट करने इसको उन्होंने वोटेट उससे पूष कर आपड़े से नोट कर ली तीन यह चार मेंने घुजरे थे चार महीन लगान उससे का थे वह इंग्लिश का बार निदा रुम आपको नहां मैंने मना क्यांत उसे लिए अच्छा कर लिया में तो खर्चा कम कर दूसरा खर्चा कर लिया तो क्या फायदा भी आ खर्चा कम करने का मतलब अगर खर्चा कम कर लो तो उस पैसे पो जो भी बच रहा है उसे एक जगह अलग से खटा करो और करजा उतारने के लिए उसका इस्तमाल करो मैंने उस दिन से गाड़ बांदी थी और मेरी उमर लग बग 17-18 साल रही हो गिता हुए मैंने तब यह तो पर बंद कर रहे हैं पैसे बहुत सार रहे हैं रेगुलर अब कर दिया सिग्रेट पीनी बंद कर दिए तो उसको अलग खटा किया यह और पैसे कहीओ और खर्च करनी शुरू कर लिया है वो डबी जो सिग्रेट की खरीदनी है उसको इखटा कर लिया है जी कितना हो गया गिनानी अभी और मैंने कहा थे इनको मैंने वो पैसे जब इखटा करके निकालोगे ना तो किस दिन तुमें लगए यार मैं कितनी गाड़ियों में आग लगा चुका पीपीखे अहां ऐसे त में दस जब भी को लिमिट भी तो थी भाई इन्होंने इन्ट्रडेक्शन वोला था मैं हफते में आठ दिन शराब पीता था मैंने यार करता साती दिन होते हैं आठ दिन कैसे किस दिन दून में दोबाई तो पता नहीं इनके तो मैं समझता हूं शराब की बहुत ले बेज लोगों ने घर बनाली होंगे अपने इतनी खाली बहुत लोग हूंगी है अभीने सवन्दमाय के तो वेस्ट हो रहे हैं तो वेस्ट वह तो इसको इखटा करना ऐसा नहीं है कि वह पैसा आप खर्चा बंकर दिया पैसा का जारा मालम नहीं इसका मतलब आपका मनी और उसका परपस केवल और केवल करजे से बाहर निकलना हो वो पैसा करजे से बाहर निकलने के लिए इस्तमाल करना है अगर करजे से बाहर निकलने के लिए इस्तमाल नहीं किया गया तो आपका कटोथी करना कम करना खर्चा बंद करना यह किसी फायदा नहीं है यह बेवानी ह करझे तो महीं का भल रहे गा तो करदे से बाहर निकलने के लिए ही उसका इसलमाल करें तो यह काम कर सकते हैं तरीकाग आगा नेक्स्ट किवा लिकसिवार निकलने कल Milan कौई नयाग कमाई का साथन तो मैंने मैं की पता है कमाय के साथन second लगा लेकिन दो चार पाइप करजे से बाहर निकलने वाले लगाओ इनका जो पैसा आएगा वो केवल और केवल करूझे से बाहर निकलने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा इस पैसे का इस्तेमाल में अपने किसी और काम में नहीं करूंगा जो लोग कर्जे में हो तो मैं से बुझत है ठीक है कोई बात ने आप कर्जे में चले गए आपने जो प्लैनिंग की गलत हो गए रन्नीती फेल हो गई अब आपके पास नहीं रन्नीती क्या है कि क्या दें जी मेरे पास नहीं रन्नीती है मैं अपने कि बिजनेश को ग्रों करूंगा तरक्की करूंगा बहुत आगे बढ़ूंगा और अपने बिजनेश से पैसा करक्रे carrों करकर कर dau कर्द दूंगा और आपके तरीका और स छोड़ा सा पाइप लगा दोना महांसे तोड़ा तोड़ा रिष्टा रहे निकलता रहे करजा का कोई ऐसा खास source of income generate करो यहां से आहा हुआ पैसा केवल करदे में जाएगा यहां से केवल इंस्ट्रोनमेंट भरी कि आप जहां नौकरी करते हैं पार टाइम में कोई और नौकरी पकड़ सकते हैं केवल करजे के लिए वह नौकरी करजे के लिए और केवल तब तक है जब तक आप करजे से बाहर नहीं निकल जाते हैं को बिजनिस कोई एडवाइजरी कोई ऐसा आपको लगता है आपके पास क आपके बास एक नया source of income generate हो जाए जो करजे के बाद भी आपके लिए कमाई का source बन जाए शुरू में बड़ा जीब लगता है सुनना लेकिन यकीन ऐसा होता है कई बार आपको इस पार टाइम में होबी के रूप में शुरू करते हैं और करते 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 एक दिन वह आपक मैं नहीं सोचा था कमाने के लिए एक मेरा सपना था उस अपने के लिए लोग मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं और उसके बदले मुझे पैसे भी देना चाहते हो गया का आप देखो आपके करजे से निकलने के लिए आपका कौनसा ऐसा पाइपलाइन होगा कौनसा ऐसा source of income जिससे आप करजे से बाहर निकलेंगे अगर कुछ भी हो चाहे छोटे से छोटा हो इसतमाल करो उसका कि और ऐसा निये कि आपको क्योव अपने आपको इस काम पे लगाना है सब को लगा दो इसकाम पर हर उस वेक्ठी को हर उस चीज को इसकाम पर लगा दो जो आपके लिए कि लिए नौकरी थोड़े कराओं भेज दो कौन मोना कर रहा है तुमें गर में बैठे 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 वैसे ही बोर हो जाना है उसने है आप देखो आपके परिवार के लोग आपके करंचारी अपने टीम के लोग जो आपकी टीम के लोग हैं उन्हें देखो उनका सही इस्तमाल कैसे कर सकते हैं और यह आपकी जिम्मधारी उनकी नहीं करजे में आप हैं वो नहीं है वो नहीं चाहेंगे वो नहीं चाहेंगे कोई ना कोई source of income मिलेगा कई वार ऐसा होगा कि आपने शुरुवात करी होगी केवल करजे से बाहर निकलने के लिए और आइस्ता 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 इस्ता एक platform बन जाएगा उन्होंने कहते हैं मैंने करजे से निकलने के लिए अपनी बहन के लिए सोचा कि मैं उसको बाहर जॉब करने के लिए भेज दूँ और उसकी उमर लगवाग अठाइस साल हो चुकी थी मुझे लगता था उसकी शादी भी करनी है अभी रिष्टा जून रहे हैं अच्छा रिष्टा नहीं मिलता है कि तीन महीं नहीं हुए थे उसको बाहर जाये हुए उसकी पसनेंटी में उसका परपस ही नहीं था कि जाकरके मेरी बहर जाएगी तो उसकी पसनेंटी में इंप्रिमेंट होगा या लेकिन हुआ क्या यह तो हम सब जानते कुदरत का नियम है कि जब आप परिवार में एक जगा बैठे हुए है तो आपकी सोच उसी तरह क्योंगी जब आप बाहर ल में इंतरيا हो गया जो हमारे ने करोड़ों का यह तर यगिन अलबंगे साथ लेकर के चलना चाहता हूं तो इसमें पृराई नहीं है आहगार आपके परिवार के लोगों आपके बारे मालूम है, आप कैसे इंसान है, आपकी situation मालूम है, तो यकीनन वो आपका साथ देंगे, और अगर वो साथ ना दें, तो भी आपके पता चल जाएगा कि आज मेरा परिवार मेरे साथ नहीं है, तो अच्छी बात है, सिर्फ कहते रहने से परिवार परिवार नहीं होने वाला, मैं आपको को है, आप मेरे परिवार के वैक्ती है, कभी आपको कोई ज़रू तो बताएगा, लाइफ टाइम में आपके लिए विलेबलू, पांदस पना मिन तो फ्री में दूंगा, आगर किसको आना हो, आधा गंटा भी दूंगा तो दे दूंगा, यार क्या फरक परता आजाओ ना, तुम्हारी समस्य का समधान होना जाइए, यह रमन कड़ा है, कितनी दर मैठे आथ दिन में, एक गंटा, इसको ट्रेंट करना है, तुन्हें बोलना ना, तू, यार यह बोलेगा स्टेज पर, मुझे क्या मिलेगा, मेरा क्या फायदा है, अगर मैं इसे परिवार कहता नहीं हूं, मैं इसे परिवार मानता हूं, और परिवार ऐसे ही कमाया जाते हैं, आपके परिवार का कोई भी व्यक्ति, कोई भी, आपकी बीवी, आपका भाई, आपकी बेहन, आपके वो लोग, जो आपके साथ है, अगर आपको लगता है, उनमें को satisfaction होगा और यकीनन उनके पास अब कुछ और सोचने का option भी होगा वरना अभी तो केवल करजा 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 बुरी situation बुरी situation यही सोची जारी यही घर में चल रहेगी घर में रोज आते ही वही शाम को tension है यह कैसे होगा ऐसे कैसे होगा तो उससे बाहर निकलने के लिए उस माहौल को बदलना पड़ेगा हम घरों को नहीं बदल सकते लेकिन घर के माहौल लोगों की सोच को विचारों को बदल कर जितने भी लोग आपके परिवार के हैं आपके दोस्त हैं आपके साथी हैं उन सब का इस्थमाल कर सकते हैं जितना हो सके करिए अगर यह पॉसिबल है तो मैंने इसलिए कहाई संभाव हो तो अगर कोई ऐसा वैक्ति है जिससे आपने करजा लिया आपका दोस्त है आपका खास वैक्ति है और वो केवल अपना मूल लेने को ही तैयार है तो कई लोग बताते हैं कि ये एक बहुत बढ़िया तरीका होता है करदे से बाहर निकलने का कि आप उसका ब्याज देना बंद करें अगर आप केवल मूल दे रहे हैं जितना भी दे रहे हैं मानों आपने 20,000 में मिहना किश्ट बांद रखी थी केवल करदे की ब्याज की और अभी 20,000 आपका मूल कट रहा है तो अब आपको वह बर्डन नहीं लगेगा अब आपको अच्छा लगेगा मेरा पैसा कम हो गया मेर तो तरही है यह दे रहे हैं यह कहा जा रहा है पता नहीं कहा जा रहा है तो दिमाग पर टेंशन होती है अगर आप केवल और केवल ब्याज को बंद कर दें तो इससे ही आपका मेंटल प्रेशर बहुत हब तक कम हो जाता है कि लोग बताते हैं कि मैंने अपने करदे से बाहर निकलना शुरू हुआ क्यों क्योंकि मेरे दिमाग ने मुझे कहा अब तू अपना बर्डन उतार रहा है अब तक तो सिर्फ यह लग रहा था कि केवल तू ब्याद दे रहा है और पूरे जीवन भर केवल इसका ब्याद ही चुकाता रहेगा मूल वहां है जाँ खड़ा हुआ कि यह साइकलोजिकल इंपेक्ट होता है लोगों और बहुत सारे लोगों पर तो इतना जाना होता है कि कई लोग यह सुचते हैं कि यार कोई भी आप्शन हो कोई भी तरीका हो ऐसे यह कर लोगे हैं हो सकता है जिस वेक्ति से आपने कर्जा लिया हो वह वेक्ति आपका ब्य न भी आज के पैसे दिनंको तियार हो जाएं जब लिया था करजा तबरीन था वोग्ति आज मिलिए वेक्ति आपका रिश्ट्वार हुआ आपके कोई नेया रिश्ट्यारी में मिला मैं तो यह तो यह किनłę उसका करीं के के लोगाता साभी बुरा तो नहीं लगे नहीं बुरा नहीं इसमें आपस में आपी राकेश जी आए नहीं है आएंगे आज राकेश अग्राल जी मिलो आँगा आपको आगे क्या है अन राकेशी भी आ रहे हैं अच्छा मिलो आँगा आपको जो हमारी अरुटीजमन करें लोग पूछ भी रहते सार आपके अरुटीजमन कौन करता है बड़ी बडिया पोजिशन बादे पेस्ट्री पर आती है बढ़िया डिजाइन ही होती है पता है मार्केट से 30 पर संस्ते रेट पर देता है वह वेक्ति मुझे है कि मेरी पोजिशन पर देता जा मैं को मैं कहूं कि यहां इस फोटो के साथ आएगी तो वहीं आएगी अभी अगर आपने फेस्बूक पर आपका टच में हो नह छोटा सा माउंट डिया था लेकि टेंशन बहुत थी क्यों कि कभी कर्दे में रहा नहीं हो और जो लोग नहीं रहते ना अगर आप मेंसे किसी ने कभी करदा ना लिया हो तो जिसने लिया होगा ना पहली बार तो बड़ा प्रेशर लगता है क्या कर रहा हूं है क्राइम ल लेकिन बाइचांस मैंने अपने दोस्से बात की तो मेरा दोस्स कहता है यार इतना बड़ा महुन नहीं है तु मेरे से ले सकता है पांच लाग रुपर कोई बड़ी चीज नहीं है तु ले ले मेरे से और कर देए का दे दियो मुझे क्विए कर facto अग्सर हम जब बात करते न को उसकरते साब आम जो बाते पताते हैं वहों मेरे दिल में कहीं रहे होती और कि वाप है तरही Olá सची क्यों होती है क्या हुच मैशा यही बाते है करें से ढून لेते हो सच्छी या सच्छी आपको मिल जाती जया ऐसा नहीं है जो अभी रमेश जी ने करना वो ही मेरी भी बात है वो ही आपकी बात है हर काम्याब इंसान की यही बात है कि वो दिल से बात करता है अगर आप दिल से बोलोगे वो बात आपके दिल को लगेगी लगेगी है मैं अगर किताबों की बाते करूँगा तो شायद आपके दिल को नहीं लगेगे, आपका दिमाग समझ सकता हो उस पर दिल नहीं समझेगा और जब दिल आपका समझ जाता है कि चीजें ठीक हो सकती हैं, तो यकीनल चीजें ठीक हो सकती हैं बदलाओं की शुरुवात हम केवल अपने आप से करते हैं अगर हम अपने आपको बदलने को तयार हैं तो हर चीज बदली जा सकती है अफसोस की बात ये है हम पूरे समाच को तो बदलना चाहते हैं देश को बदलना चाहते हैं अपने आपको नहीं बदा anticipated और आपके और अमीरी के और आपके और कामियाभी के बीच में किया एक वक्ति खड़ा हुआ बदल दो इसको पहड़ा दो जो बहानेवाद है जो जुट बोलता है जो आलसी है जो नाकारा है जिसको मालूम है मुझे क्या करना चाहिए लेकिन वो करता नहीं है और बार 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 ये कहता है कोई दूसरा जिम्मेदार है मेरे लिए हमारी काम्यावी और नाकाम्यावी के लिए केवल हम जिम्मेदार है और हमारी और काम्यावी के बीचे एक ही व्यक्ति खड़ा हुआ है जब तक वो व्यक्ति बदलेगा नहीं बदलाव होगा नहीं चाहे वो करजे से निकलने का बात हो तरक्की करने की बात हो एक रुपे से एक हजार कोड़ से बड़ा एंपार कड़ा करने की बात हो असली मूल मंत्र तो यही है आज मैंना आपको कुछ तरीके दिये कुछ और तरीके हैं हमारे पास करदे से बाहर निकलने के लेकिन जितने भी तरीके मैंने दिये यह जो भी रवेशी ने कहा मैक्सिम आपके आपकी कंपनी करदे मैं अब यह समझ मिन आता कर दोन रहा है 100 ती पर यह कंपनी पर नहीं यह फेइल आपक़ए के लिए पैसा लिया मानों दो क्रोड रुपे तो अगर ऐंडर है उज कंपनी घाटे में चल रही है तो कंपनी कहां खा गः हुए पैसे को कंपनी निकाया क्या हमने पशुद अपना दी हम न यूव नहीं पैसे और लाद जाने का घलत रास्ते आस्ते आपको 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 करदा है ये समस्या है लेकिन छोड़ दीजे इसको समधान की बात करें समधान क्या है जब हम समधान की बात करते हैं तो हम समधान ढूंड लेते हैं और हमारी किसी भी वेक्ति से की हुई कोई भी बातचीत कोई ना कोई समधान हमें दे देती है अभी नरेन जी ने कहा कि अग बज़र यह से बैठे थे कि यहां मैं कुछ लेकर जाऊंगा कि लोगों सकता है ऐसे बैठें कहा है राइं तो अपनी गाडियों के बारे मेरे में बारे में निकलना चाहता हूं लेकिन बात क्या कर रहा है DOS cnosais आया आऊ सब करजे में फस गया हूं आया कि करजे में फसा क्यों क्योंकि बॉद्व को सब्धान की नहीं कर बात कर रहे हैं और मैंने आपको बताया था फ्री समिनार में, अक्सर बात करता हूँ, समस्या क्या है? समस्या केवल वो है जिसका समधान है, जिसका कोई समधान नहीं है, वो समस्या नहीं है, करजा एक समस्या है, इसके बहुत सारे समधान है, केवल समधान उपर बात करिए, उसके क्या-क्य समधान पॉसिबल है मेरे पास कौन से पॉसिबल है और कौन से प्रेक्टिकली पॉसिबल है कुछ ऐसे हैं जो प्रेक्टिकली पॉसिबल नहीं है छोड़ दीजिए उनको जो प्रेक्टिकली पॉसिबल है उन पर बात करिए समधान उपर बात करिए यस आप देखें आपके अंदर इंटर्नल ब्लूप्रिंट कैसा है आपने किताब पढ़ी होगी सिक्रेट्स ओव्लियूर्यस माइड नहीं पढ़ी तो मैं रिक्योमेंट करूँ किताब जरू पढ़ें सिक्रेट्स ओफ मिलेनियर्स माइड जो लोग बनते हैं उनके दिमाग के अंदर क्या चल रहा है एक्च्वल में हम सब जानते हैं जैसा हम सोचते हैं वैसे बन जाते हैं लेकिन बड़े लोग सोचते कैसा है कि ने उनका ब्लूपरिंट कैसा है यह थैया होता है अगर मादोव आपका अमीरी का थर्मामेटर 1000 कोड़ पर टिका हुआ है हुआ है तो भाइसा मैंने थमीनिचे काम करोगे हैं नी चाओगे नहीं है और आपका अमिरी का थर्मामेटर अकर ढस क्रोड़ पटिका हुआ है तो दस कोड़ से नीचे काम नहीं करो किया है आप कई अमीरी का थर्मामेटर ठंडा पड़ा हुआ है दस बीज जार पटिका हुआ है हमारा अंदर का ब्लूप्रिंट कैसे है करता है कि हम क्या बनने वाले बच्पन में हमने क्या सुन लिया था शायद हमने करजा उतना बड़ा आदमी बास सच है हर बड़े आदमी पर करजा है सच है बिल्कुल और जितना बड़ा करजा उतना बड़ा आदमी यह भी सच है मानों मेरे उपर सौ क्रोड़ का करजा है तो इसका मतलब क्या है वह मैं मेरे उपर लोग मेरे उपर सौ क्रोड़ के लिए दाव खेल सकते हैं रिक पर नहीं किल सकते हैं लेकिन हाँ दिक्कत क्या है मैंने ब्लूप्रिंट तयार कर लिया कि करजा अच्छी चीज होती है और जितना बड़ा करजा उतना बड़ा आदमी तो चाहे कैसे भी हो करजा ले लो मैं भूल गया कि बड़ा बनने के लिए केवल करजे से बड़ा नहीं बना जाता बड़े बनकर बड़ा करजा हो सकता है आप केवल करजे के बनों से बड़े बनना चाहते है क्यों आप तो हजार दस जार पचास जार के आदमी है और आप दस लाग का करजा लेकर ये साबित कर आप अपना लूरूप्रिंट गड़ा गया क्या करजा ले लो करजा ले लोगे तो प्रेशर बनेगा और अधिर तुम बढ़ चाहेगा और तुम लैल जाएंगे वरना तो माल सी बने रोगे तुम्हें पैसा तो किसी देना नहीं है अब यह बच्पन से डाल दिया किसी के मन में तो उसका ब्लूप्रिंट वैसी तेयार हो गया है उस सीक्रेट ऑफ मिलेनर माइन में एक कहानी है चोटी सी एक लेडी होट डॉग अमेरिका में होट डॉग ब करते हैं करते हैं उसकी मदर से मिले तो उन्हें बताया मेरी कड़ाई चोटी थी तुम्हारी कड़ाई चोटी नहीं है तुमने चोटी कर लिए कड़ाई है क्योंकि वो बच्पन से तो फीड होता रहा है हर अमीर आदमी पर करजा होता है करजा लेना बुरी चीज़ नहीं है करजा अच्छी चीज़ होती है अब वो यह तो भूल गया कि अच्छे करजे और बुरे करजे होते हैं उसे यह तो सिखा है नहीं कि अच्छा कौनसा बुरा कौनसा मैं उसको बता दिया करजा लेना गेंस गोल कहां से मिलेगा हर चीज को लोन पर लेने की कोशिश करेगा क्योंकि इसका blueprint असा है कैसे चैक होता है क्या करते हैं सिखाएंगे किसी सेमिनार में बट देखिए आपका blueprint कैसा है कई बार हमारा blueprint ही खराब होता है आपके परिवार में आपके घर में आपकी जान पाइचान में आपके आसपास आपके बिजनस में आपके दफतर में अगर नेगटीव लोग है जो केवल बात करते हैं आपें इसको क्या आप यह मानें गे वास्तु का दोश्य नहीं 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 आपके अंतरात्मा कई जगा है कुछ घर है ऐसे किसी रूम में जाओ तो अजीव सी नेगेटिविटी आते हैं छोड़ो उस रूम को को व्यक्ति है जो हमेशा नेगेटिव है और जिससे मिलकर के रेगुलर नेगेटिविटी आ रही है छोड़ दीजिए उस व्यक्ति को कम से कम तब जरूर छोड़ दीजिए करजे में हैं करजे से निकलने के लिए आपको पॉस्टिव माहौल पॉस्टिव एटमस्फर की जरूत होगी आप कोई कह सकते आप ऐसे यार मेरी तो बीवी बड़ी नेगेटिव है और आम तो बीवी छोड़वा दोगे मरवाओगे नहीं तो क्या करो उसका solution है क्या उससे उसके मतलब की बात करो करजे की बात मत करो अरे करजा छोड़ना तुझे बता कौन से साड़ी चाहिए का गुमने चलेगी बता आपका भाई है कोई आपको लगता है कि नेगेटिव है तो उससे उससे बिजिनस की बात करने की जरूत नहीं है उससे अपनी situation शेर मत करो उससे सिर्व शेर करो जो उसके मतलब का है यार तेरे को मुवी देखने चलना है मेरे साथ ना चल नहीं भाई साब तो करजा चोड़ना तुझा क्यों क्योंकि अगर आप उसके साथ नेगेटिव वेक्ति को पॉस्टिव करने कोशिश करोगे अ वह ऊस लेवल पर नहीं सोच पाएगा और गुरुचत के कहते हैं किसी भी अपने मैंटल से छोटे लेवल के मताना那麼 seconds क्यों क्यों कि वह अपने मैंटल सर पर ही कि दिने शुरू कर लेगा कोई एक सब्सक्राइब कर देगा है क्योंकि वह विद्वा फंड में उन्होंने पैसे दे दिए तो इससे बड़ा एंपएर खड़ा हो जाएगा ऐसी कोई पॉस्टिविटी नहीं होती है पेड़ लगा दो पेड़ का से लगेंगे कैसे लगेंगे हमारा किया हूँ अच्छा और बुरा हमारे सामने आता ही आता है यकीनन यह सच है जो नेगटिव लोग है वो अपने साथ एक नेगटिव एनर्जी नेगटिव एटमोस्फिर लेकर कर चलते हैं और वो आसपास के लोगों को माहल को इतना नेगटिव बना देते हैं कि कई आपको पॉस्टी सोचने ही नहीं दिया जाता एक तरफ तो आप करदे में ओपर से आपको नेगटिव लोग मिल गए ऐसी जगह ऐसे लोग छोड़ी अगर उनको हटा सकते हटा दीजिए नहीं तो उनके मतलब की बात करिए कम से कम उनसे कर्जे के बारें बात करना मत करिए येस शो आफ नहीं करना है आपको ऐसा नहीं है कि आपको अपनी लग्जीरियस लाइफ दिखानी है कि आप अमीर हैं आप करदे में नहीं है बट शो आफ नहीं करना है लेकिन क्या करना है आगे क्या देखू अपना स्थर जिस स्थर पर आप हो उसको गिराना भी नहीं है क टच कर जाते हैं और फिर लोगों हर बार उसे यही उमीद करते हैं कि यह इसी लेवल पर रहेगा लेकिन क्योंकि वो कर्जे में है तो लेवल मेंटेर नहीं कर पाएगा और फिर जब वो गिरेगा तो पूरी तरह से गिर जाएगा शौफ करने की ज़रोत नंगे कैंज में नहीं हूं लेकिन बताना भी में नहीं हूं कर सिसरे में गस समझें हूं को करते हैं को थे सब्सक्राइब जानगे ओर देखकर केЕТ ऑर बड़ी 1 पार्टी कर दें कहीं कभी कभी को हाट निया घर ले देते चोड़ा-उता बड़े लोक क क्यों क्योंकि उनको पता है उनको इंवेस्टर्स मिल जाएंगे यह देख करके ऐसा नहों मेरे इंवेस्टर के सामने निगेटिव में चली जाए मेरी वो उनको ठीक है बिजनिस पॉइंट फूर ठीक है समझ में आता है लेकिन आप आप कोशिश करें अपने इस तर को मिंटे देगा कि आप कर्जे में तो है ही आप उससे निकल भी नहीं पा रहे हैं आपके पास सोलूशन नहीं हूँ और जब सावणडे आपस प्रवल्लम है और सलूशन नहीं है तो सोलूशन देने वाला वैक्ति भी आपसे किनारा करने लगता है क्यों कि गृती हुई दीवार से हर कोई दूर रहना चाहता है उसको लगता है कि यह दिवार मेरे उपर ना गिर जाए तो किसी भी वेक्टिव को यह message नहीं जाना चाहिए यह negative message है अगर यह negative message जाता है तो नुक्सान हो सकता है आपको एक और जो अगसा लोग गलती कर जाते हैं घाटे में होना कोई बुरी बात नहीं है कभी भी आ सकता है नुक्सान की सिखाव भी हो सकता है करजे में कोई भी जा सकता है but it's an humble request अपनी goodwill को cash मत करना आपकी जो image आपने बनाई है कहीं ऐसा नहों उस image को आप cash करने के चक्कर में सब कुछ तभा कर दो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कभी बहुत बड़े बहुत अमीर हुआ करते थे जिनके नाम का सिक्का चला करता था जिनकी इज़्ज़ शोहरत थी जिनके लिए लोग आते ही खड़े हो जाया करते थे उन्होंने एक बार एक बार अपनी गुडविल को cash किया और इस cash करने के बाद उनकी गुडविल हमेशा के लिए खत्म हो गई आप करजे में कोई बात नहीं नुक्सान में कोई बात नहीं कि नहीं हर वेक्ति से आप कहेंगे क्योंके दोस्तों गुरुचान के कहते हैं वक्त तो बदलता रहेगा अच्छा भी आएगा बुरा भी आएगा लेकिन किसी वेक्ति की मदद लेने से पहले सोच लेना कि उसका ऐसान कितना बड़ा तुम्हारे उपपर आ रहा है कहीं ऐसा नहों कि वक्त गुजर जाए और वो ऐसान बना रहे जाए और जब आप गुडविल को कैश करते हैं तो क्या करते हैं यार लोगों की छवी तो मेरी चवी तो लोगों की नज़र में बहुत अच्छी है मैं किसी को कहूंगा कि पांच लाग रुपे चाहिए दस लाग रुपे चाहिए तो कोई मना नहीं करेगा और आपने अपने artificial है यह वोड़े लोग चाहते हैं आपसे क royalty आपने पैसा लिया मुझसे तो मैं आपसे का चाहऊंगा मेरा पैसा वापस करते नहीं पैसा बास को ना भी करें कम से कम आप यह साबित दो करें किा आप सही है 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 हम अपनी गुडविल को बेढ़ेते हैं है ओ इन टाएम कता सकते हो कर लो हो सकता है कोई आपके नाम से एक बार आपको पैसा दे दे लेकिन दुबारा दुबारा वो आपका नाम भी नहीं लेगा किसी के सामें जो एक ती गर महसुस कर रहा था कल तक आपके साथ रह करके कल आपको उसको शर्म हुगी यह बताते हुए कि मैं उसके साथ हूं और फिर पिर इसान ना तो समाच का रहता है ना बिजनेस का रहता है न नोकरी का राता है न परिवार का रहता हैं किसी का भी नहीं लेह पाता हो गुल कैश outros करने हैं आपको अगर लोगों की मदद शाहें रही क्या है अब उनसे बाद करो आपको समस्य आएं तो क्या करो उनसे आज हास अबहुट अप्यूट्वेशच है अपने जोगों की मदद नए मोगें तल offers नहीं उनकी मदद लो अमेरे को प्रॉइलम आगई है आप मेरे क्या मदद करोगी मैं के आपके परसा हो मेरे को यह प्रॉपम् gelmişे ओक्षोज सकते हों किसी के पास बेज सकते हो किसी से मिलवा सकते हो कोई बैक्ति है जो मेरे साथ बात करोगे तो आप दारेट डो मेसेज़ दें रहें दो मेसेज पहला आप अपने गुडविल का स्ट नहीं करना चाते आप केवल अपने टैलेंट के भर से आगे बढ़ना चाते हैं और आप उनकी इजद करते हैं आप उन्झे अपना मानते हैं इसलिए आप उनसे मदद मांग रहे हैं दो मेसेज दिया आपने आपको अपने उपर वरुसा है और आप उसे मदद मांग रहे हैं उन्हें अपना मानते हैं जब केवल आप पैसा मांग रहे हैं तो आप अपने उपर वरुसा नहीं कर रहे हैं आप केवल और केवल कैश कर रहे हैं अपनी गुड विल्केश नहीं की उन्होंने अपॉर्चनी जूनी है कि मैं आपको क्या दे सकता हूं मेरे पास यह है अब मुझे क्या दे सकते हैं बदले में और ऐसा करोगे तो लॉंग टर्म तर लोग आपके साथ जुड़ेंगे आपकी कस्में खाए जाएंगे आपके साथ जुड़ना चाहेगा आपका employer आपका employee गर्व महसुस करेगा आपके उपर अभी रमेश यह है क्या इनका employee कोई प्रॉलम आजेगी तो इनके साथ नहीं खाए होगा है गर्व महसुस नहीं करता होगा कि यस मेरा मालिक है क्या इन्होंने सारे अच्छे सिच्वेशन दिखेंगी बुरे वक्त भी आया होगा बुरी सिच्वेशन भी आई होंगी लिए अब इन्हों ने यह तो गला कि यह तेरी जेब कर तो इस तो इस तो यह क्या करेंगे आपको वी सॉलुशन मिलेगा आपको भी कोई नों कोई मदद मिलेगी अपने लोगों से मिलेगे लिकाव जब आप उनस अब की एक्समाइन है हरकाम के एक्सपर्ट मुझस हैं लोग से चाहँ कहते हैं कि आपके की कर्जे के लिए भी एक्सपर्ट मिल जाएंगे आपको हर काम का expert available है expert की advice लो पैसे दे कर लो free में लो संबंदों के हिसाब से लो जैसे भी लो लेकिन उससे expert की advice लो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो expert है Mayfield के वह आपको बताएंगे से बाहर किसा सकता है हो सकता है तुम्हारी प्रेजर सिचुएशन जो तुम्हें लग रहा है वह समस्या होई ना preciso कर्जिया से बाहर निकलने का कोई ऐख सब्धा लिया अपने आपको यह ली क्योंकि जमाना वो है अगर आप अपनी तारिफ नहीं करेंगे तो कोई आपकी तारिफ नहीं करेगा अगर आप चाहते हो लोग आपकी तारिफ करें तो शुरुवात अपने आपसे करो हर चोटी से छोटे काम के लिए अगर आपने दस हजार का भी करजा उतार दिया अप्रिशेट करो अपने आपको और चाहे उसके लिए दो हजार उपे खर्च करने पड़ जाए आपको साफ ही का बात करो करजे से निकलना है आप करो पैसे बचाओ करो खर्च करो हाँ क्योंकि ये मॉटिवेट कर आपको अगली अपॉर्च डी के लिए के दुबारा कुछ काम हो और दुबारा फिर मुझे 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 आपको एप्रिशेट करो और क्या आसान तरीका क्या है जोड़ लो किसी चीज़ से मुझे नई शर्ड लानी है जब तक यह काम नियों नहीं लौँगा को अच्छा है जो करना चाहते हो को इच्छा ऐसी है उस इच्छा को जोड़ लो उसकाम के साथ कि जिस दिन ये काम खत्म हो जाएगा उस दिन ये काम करूगा है तब तक रोज याद है का तुम्हें हम करते हैं जली से मुझे बाहर निकलना है जल्दी से समस्या का समधान कि अपने रहे आपको appreciate करें क्योंकि जब भी आप छोटा सा काम वी इस वित काम के ही करते हैं करते से निकलने के लिए करते हैं तब तब आपको एक motivation की जोड़ा है आपके को टीम आपके जुतने भी साथी जो में सदस्य हैं हमने बताया था को टीम क्या होती है आपके को टीम के members आपके वो लोग जो आपके खास हैं उन खास लोगों को बताओ कि क्या चल रहा है और उनसे समधान ढूंड़ने में मदद लो की उन्हें बत हमें लगता है कि इस वेक्ति के दिमाग में कहां से solution होगा जब solution मेरे पास नहीं है तो मालिक होंगा के बार होता है हम बड़ी समस्या पर फोकस कर रहे होते हैं समस्या को छोटी होती है एक वो मेरे पास वर्ट से पर आभी आपके किसी गुरूप में नहीं आई पिल में आय है तो ठीषाब interess念 अपड़े इंचिनर बुला है बड़े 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 एंजी दो आ रहे हैं कोई कुछ कर रहा है कोई कोई कुछ कर रहा है को सारा सब कुछ चैक निय चनल नहीं रहा है एक एरिया का इलेक्टिशन लोकल है उसने का भाई पहले तो शुरुवात करो इसका प्लग ठीक है क्या नहीं प्लग देखा खोला तो उसमें तार रटा हुए था जोड़ा हो गया काम करें यह टीवी क्यों खोला था हमने चल नहीं रहा था करें तो चलना यहां से शुरू होता है कि वारा समस्या को इसे अंगल से देख रहे होते हैं होती कहीं और है राजेशन आपको बताया था है सिच्वेशन नहीं पता है वह उसने कम पूंझी चला ही ने हो तो एमप्लोइय है हो सकता है वह समधान उछी आँवला का चोटे से लेवल का कुई सुलूशन दे और उसी को मृटीप्लाय करके आपने लेवल पर अप्लाय कर लो लेकिन पता का चलेगा जब बात करो के बात बताते हैं और यह बात बिल्कुल सच है अगर आपके टोटल करजा अगर आपने कल्कुलेट कर लिया हो तो और वह आपकी टोटल एसेट से कम है तो इतना जादा घबराने की विज़ूरत नहीं है फिर आपकी सिच्वेशन अभी ठीक है इतनी खराब नहीं है कि यहां से उठ प्रट्रोल में रहती है लेकिन यह सिच्वेशन बहुत आइडिया सिच्वेशन है अगर आपकी टोटल एसेट केल्कुलेट करके आपके करजे के बराबर है तो आप कोई बुरी बुरी सिच्वेशन में नहीं हो आप इससे बाहर निकल सकते हो यह आपको अपने आपको इस चाथी है टेंशन में आगे मैंने यह शॉप लिए यह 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 इसे काम किया ऐसे काम किया साड़े चार्व करूर रुपे का करजा है और आगे काम नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि करजा इतना जदा हो गया है कांसलिंग के लिए बैठे हम लोगे उनकी शॉप पर देख है तो मैंनों को रिलाइस कराने कोशिश की कि घवराने की जुलत ने आप सही सिच्विशन पर हो भले ही आपकी दो तीन रणीत्या फेल हो गए लेकिन आप इतनी पूरी हालात पर नहीं हो कि आम बहुत ना कर सको इस इस दिमाग को समझाना ही मुश्किल होता है कोई हमें समझाने वाला नहीं होता कि हम सही है कि गलत के जए ह Chang कर रहे हैं इतना बडा करजा ले ली यह तो ने अपने आ हूं साड़े 4 ख़ा कर लिया लेकिन उस कार्झे किया क्या उसने क्या उसने को ऐसे डवलप की है या वो करजा करजा करजे करा है अगर उसने को ऐसे डवलप कर ली है और उसके पास कोई ऐसी चीज है जिससे वो निकल सकता है तो यकीनन वो बुरी स्टेट पर नहीं है महां से बाहर निकला जा सकता है इस सिती इतनी खराब न आपको अपने उपर विश्वास नहीं है, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत है, अगर आपने मन में माल लिया कि अब आप सफल नहीं हो सकते, तो यकीनन अब आप सफल नहीं होंगे, अगर आप ये माल बैठे हैं कि अब इस करजे से बाहर मुझे कोई निकाल नहीं सकता, मैं करदे से बाहर निकल नहीं पाऊंगा चाहे मैं कुछ भी कर लूँ मैं आगे नहीं बढ़ सकता तो यह